नमस्कार दोस्तों, आप सभी का आपके अपने YouTube channel study with Raj में स्वागत है। दोस्तों, आज के इस वीडियो में मैं आप लोगों को राधा प्रकाशन की बुक के गुणनखंड चैप्टर के इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हल कराऊंगा। तो इसके लिए मेरे वीडियो को एंड तक देखिए और यदि वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें और यदि चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें। तो चलिए देखते हैं सबसे पहला क्वेश्चन। देखिए, पहला क्वेश्चन है फोर एक्स, फिर ब्रैकेट में है three x square plus two x minus seven का मान ज्ञात कीजिए। तो देखिए यहाँ पर हम क्या करेंगे, सबसे पहले इसको उतार लेंगे। देखिए दिया हुआ है फोर एक्स और फिर ब्रैकेट में दिया हुआ है three x square plus two x minus seven. अब यहाँ पर देखिए इसका हमको मान ज्ञात करना है, यानी कि हम क्या करेंगे, इसका भी अंदर गुणा कर देंगे। जो यहाँ पर गुणे के रूप में फोर एक्स लिखा हुआ इसका अंदर गुणा कर देंगे। तो देखिए यहाँ पर इसके साथ में जब गुणा होगा तो यहाँ पर चार तिहाई बारह हो जाएगा और फिर x का गुणा x square के साथ में होगा तो यहाँ पर x cube हो जाएगा। फिर बीच में प्लस है, प्लस लगाएंगे। फिर यहाँ पर चार का दो से गुणा होगा तो चार दूना आठ हो जाएगा और फिर x का x से गुणा होगा तो x square हो जाएगा। और फिर यहाँ पर देखिए बीच में माइनस है तो यहाँ पर माइनस लगाएंगे। फिर चार का सात से गुणा होगा तो चार सते अट्ठाईस हो जाएगा और उसके बाद इसके साथ में x भी है तो यहाँ पर x लिख लेंगे। तो यही हमारा आंसर हो जाएगा। तो इस प्रकार से ये क्वेश्चन हल हो जाएगा। अब देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। तो देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर दो, एक्स प्लस पाँच और फिर देखिए दूसरे ब्रैकेट में है एक्स प्लस सात, यानी कि पहले ब्रैकेट में एक्स प्लस पाँच है और फिर दूसरे ब्रैकेट में एक्स प्लस सात है, को सरल कीजिए। यहाँ पर इनको सरल करना है। तो देखिए इसको कैसे सॉल्व करेंगे। देखिए दिया हुआ है एक्स प्लस पाँच और दिया हुआ है एक्स प्लस सात। तो देखिए हम इसको सॉल्व करेंगे। यहाँ पर x का x के साथ में गुणा करेंगे तो x square हो जाएगा, फिर बीच में प्लस लगाएंगे। अब देखिए यहाँ पर जो अचर पद दिए हुए हैं इन दोनों का योग कर लेंगे। देखिए बीजगणित के हिसाब से इसको अगर हल करेंगे तो देखिए इसी तरीके से कर लेंगे तो आसानी से ये हल हो जाएगा। और चाहें तो हम अलग अलग गुणा करके भी इसको हल कर सकते हैं। तो यहाँ पर देखिए पाँच का सात में जो है योग कर लेंगे तो यहाँ पर जो है हो जाएगा, देखिए सात प्लस पाँच चाहे लिख लीजिए चाहे पाँच प्लस सात लिख लीजिए, और फिर गुणे में एक्स हो जाएगा और फिर प्लस यहाँ पर पाँच और सात का गुणा हो जाएगा तो यहाँ पर पाँच गुणे सात हो जाएगा। तो इस प्रकार से यहाँ पर देखिए एक्स स्क्वायर हो जाएगा और सात पाँच बारह, यानी कि यहाँ पर हो जाएगा बारह एक्स, और फिर जो है सतो पच्चे पैंतीस, यहाँ पर पैंतीस हो जाएगा। तो इस प्रकार से ये क्वेश्चन भी सॉल्व हो जाएगा। फिर देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। तो देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है एक्स माइनस सात और फिर दूसरे ब्रैकेट में है एक्स प्लस तीन को सरल कीजिए। देखिए सेम इसी प्रकार से इसको भी करना है, सिर्फ यहाँ पर देखिए जो है प्लस का चिन्ह था, यहाँ पर माइनस का चिन्ह है, लेकिन सेम उसी प्रकार से इसको भी करना है। तो देखिए कैसे हल करेंगे इसको। एक्स माइनस सात है और एक्स प्लस तीन है, तो यहाँ पर क्या करेंगे, देखिए x का x के साथ में गुणा होगा तो एक्स स्क्वायर हो जाएगा, फिर बीच में प्लस लगाएंगे और अब देखिए यहाँ पर जो है जो अचर पद दिए हुए हैं इनका योग ज्ञात कर लेंगे। तो यहाँ पर देखिए माइनस सात है और प्लस का तीन है, तो इस प्रकार से इनका योग ज्ञात कर लेंगे और गुणे में एक्स हो जाएगा। और फिर देखिए यहाँ पर जो अचर पद हैं उनका गुणा किया गया है, तो यहाँ पर प्लस कर देंगे अचर पदों का गुणा, यानी कि यहाँ पर माइनस सात गुणे तीन हो जाएगा। और फिर इनको जो है हल कर लेंगे। यहाँ पर देखिए हो जाएगा एक्स स्क्वायर और फिर यहाँ पर देखिए हो जाएगा जो है माइनस, क्योंकि यहाँ पर माइनस की संख्या बड़ी है तो सात में से जो है तीन को घटाएंगे तो माइनस का चार बचेगा, तो इसलिए यहाँ पर माइनस का चार एक्स हो जाएगा। और फिर यहाँ पर देखिए यहाँ पर जो है सात का तीन के साथ में गुणा होगा तो सात त्रिक इक्कीस हो जाएगा और प्लस माइनस का गुणा होगा तो यहाँ पर माइनस हो जाएगा, तो यहाँ पर माइनस का इक्कीस हमारा आ जाएगा। तो इस प्रकार से ये क्वेश्चन भी सॉल्व हो जाएगा। अब देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। तो देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है एक्स प्लस पंद्रह और फिर है एक्स माइनस ग्यारह का गुणा कीजिए। देखिए सेम उसी टाइप का क्वेश्चन ये भी है, सिर्फ चिन्ह चेंज है। यहाँ पर देखिए जो है एक माइनस में संख्या थी, यानी कि एक व्यंजक माइनस में था और एक प्लस में था, और यहाँ पर देखिए जो है पहले प्लस में है उसके बाद माइनस में है, यानी कि थोड़ा सा चेंज है, आगे पीछे कर दिया गया है, बाकी क्वेश्चन सेम है। तो सेम उसी प्रकार से इसको भी सॉल्व कर लेंगे। तो देखिए दिया हुआ है एक ब्रैकेट में x प्लस पंद्रह और फिर एक ब्रैकेट में दिया हुआ है x माइनस ग्यारह। अब यहाँ पर क्या करेंगे, x का x के साथ में गुणा करेंगे तो एक्स स्क्वायर हो जाएगा और फिर बीच में जो है प्लस का चिन्ह लगाएंगे और उसके बाद फिर देखिए जो है इनका योग कर लेंगे, यानी कि पंद्रह और ग्यारह का अचर पदों का योग ज्ञात कर लेंगे। तो यहाँ पर देखिए पंद्रह प्लस ग्यारह हो जाएगा, लेकिन यहाँ पर देखिए ग्यारह के साथ में माइनस है, इसलिए प्लस ग्यारह करेंगे तब भी जो है प्लस माइनस का गुणा होगा तो माइनस हो जाएगा, इसलिए यहाँ पर हम माइनस का ग्यारह ही लिखेंगे। यानी कि यहाँ पर अगर बीच में हम प्लस लगा दें तब भी प्लस माइनस का गुणा होकर के जो है यहाँ पर माइनस ही हो जाएगा, इसलिए पंद्रह माइनस ग्यारह ही इसको लिखेंगे। और फिर यहाँ पर देखिए x का इसके साथ में गुणा कर लेंगे और फिर जो है अचर पदों का गुणा यहाँ पर कर लेंगे, यानी कि प्लस के चिन्ह के साथ में, तो प्लस का चिन्ह हो जाएगा और फिर पंद्रह गुणे माइनस का ग्यारह हो जाएगा। तो इस प्रकार से इसको आप सॉल्व कर लेंगे।
तो यहाँ पर देखिए एक्स स्क्वायर हो जाएगा और फिर यहाँ पर देखिए पंद्रह में से ग्यारह जाएगा तो बचेगा यहाँ पर देखिए चार, यानी कि प्लस का चार एक्स हो जाएगा। और फिर इनका जो है गुणा कर लेंगे तो देखिए पंद्रह एकम पंद्रह हो जाएगा और फिर पंद्रह एकम पंद्रह एक सोलह हो जाएगा। और देखिए यहाँ पर माइनस का चिन्ह है, इसलिए माइनस के चिन्ह की वजह से यहाँ पर प्लस माइनस का जब गुणा होगा तो माइनस हो जाएगा, तो इसलिए यहाँ पर माइनस का एक सौ पैंसठ हो जाएगा। तो इस प्रकार से x square plus four x minus एक सौ पैंसठ हमारा आंसर आ जाएगा। अब देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। तो देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, देखिए question number five, x minus five का एक्स माइनस नाइन से गुणा कीजिए, एक्स माइनस फाइव का एक्स माइनस नाइन से गुणा कीजिए, यानी कि सेम उसी टाइप का क्वेश्चन ये भी है, लेकिन यहाँ पर देखिए दोनों जगह पर माइनस है, यहाँ भी माइनस है और यहाँ भी माइनस है। तो देखिए इसको कैसे हल करेंगे, तो देखिए सेम उसी प्रकार से इसको भी कर लेंगे, एक्स माइनस फाइव और फिर एक्स माइनस नाइन है। अब यहाँ पर देखिए सबसे पहले x का x के साथ में गुणा होगा तो एक्स स्क्वायर हो जाएगा, फिर बीच में लगाएंगे प्लस और फिर देखिए दोनों का योग ज्ञात कर लेंगे, यानी कि माइनस फाइव और फिर जो है माइनस फाइव का योग करेंगे किसमें, माइनस नौ में, तो यहाँ पर माइनस का नौ कर लेंगे और फिर जो है गुणे के रूप में x हो जाएगा और फिर प्लस हो जाएगा और फिर जो है माइनस फाइव और गुणे हो जाएगा माइनस का नौ। तो इस प्रकार से इसको आप सॉल्व कर लेंगे। तो यहाँ पर देखिए हो जाएगा एक्स स्क्वायर और फिर देखिए माइनस माइनस यहाँ पर जुड़ जाएंगे, क्योंकि माइनस माइनस जुड़कर माइनस होते हैं, यानी कि दोनों संख्याएं जुड़ जाएंगी लेकिन चिन्ह लगेगा माइनस का। तो यहाँ पर हो जाएगा माइनस का नौ पाँच चौदह, तो यहाँ पर चौदह एक्स हो जाएगा। और उसके बाद फिर यहाँ पर देखिए माइनस माइनस का गुणा प्लस होता है, तो इसलिए यहाँ पर हो जाएगा प्लस और नौ पचे पैंतालीस, यानी कि यहाँ पर प्लस का पैंतालीस हो जाएगा। तो इस प्रकार से एक्स स्क्वायर माइनस चौदह एक्स प्लस पैंतालीस हमारा आंसर आ जाएगा। तो इस प्रकार से ये क्वेश्चन भी आसानी से सॉल्व हो जाएगा। अब देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। तो देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है question number six, four x plus five का वर्ग ज्ञात कीजिए। फोर एक्स प्लस फाइव का वर्ग ज्ञात कीजिए। तो देखिए इस क्वेश्चन को कैसे हल करेंगे, यहाँ पर देखिए फोर एक्स प्लस फाइव का होल स्क्वायर हमको करना है। वर्ग करने का मतलब क्या करना है, इसका स्क्वायर करना है। तो यहाँ पर देखिए क्या करेंगे, जो है इसका होल स्क्वायर कर देंगे। तो यहाँ पर देखिए ए प्लस बी का होल स्क्वायर का फार्मूला बन रहा है। तो देखिए ए प्लस बी का होल स्क्वायर का फार्मूला क्या होता है, ए स्क्वायर। तो यहाँ पर फोर एक्स का होल स्क्वायर कर लेंगे और उसके बाद प्लस बी स्क्वायर और प्लस टू ए बी। तो यहाँ पर देखिए जो है प्लस बी स्क्वायर कर लेंगे, यानी कि जो है पाँच का स्क्वायर हो जाएगा और फिर plus two a b, two a b का मतलब two into four x into five हो जाएगा। अब यहाँ पर देखिए इसका स्क्वायर करेंगे तो चार चौक सोलह और एक्स स्क्वायर हो जाएगा, फिर इसका स्क्वायर करेंगे तो पचहम पच्चीस हो जाएगा और फिर यहाँ पर इनका गुणा करेंगे तो देखिए पाँच चौक बीस और बीस दुन्ना चालीस, यानी कि यहाँ पर चालीस हो जाएगा और फिर गुणे में एक्स है तो यहाँ पर एक्स भी लिख लेंगे। अब देखिए यहाँ पर घातों के घटते क्रम में इनको लिख लेंगे तो यहाँ पर देखिए सोलह एक्स स्क्वायर आ जाएगा और यहाँ पर जो है चालीस एक्स को आगे कर लेंगे तो यहाँ पर चालीस एक्स हो जाएगा और फिर यहाँ पर प्लस का पच्चीस हो जाएगा। तो इस प्रकार से यही हमारा आंसर हो जाएगा। तो इस प्रकार से कोई भी क्वेश्चन दिया हो तो उसका वर्ग इसी तरीके से यानी कि ए प्लस बी के होल स्क्वायर का फार्मूला खोल करके इसको सॉल्व कर सकते हैं। देखिए जो बीजगणित के फार्मूले होते हैं ए बी वाले, ये फार्मूले आप सभी को याद होने चाहिए। जिन लोगों को ये फार्मूले ना याद हों तो देखिए हमारे चैनल पर इससे संबंधित वीडियो पड़ा हुआ है, यानी कि उसमें सिर्फ फार्मूले बताए गए हैं और उसमें याद करने का तरीका भी बताया गया है और कैसे आप उसको हमेशा के लिए याद रखें, सारी चीज़ें वहाँ पर बताई गई हैं। तो आप लोग मेरा वो वीडियो भी देख सकते हैं। तो उसका जो है लिंक आप लोगों को डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया जाएगा, तो वहाँ से आप लोग मेरा वो वीडियो भी देख सकते हैं। तो चलिए देखते हैं अब नेक्स्ट क्वेश्चन। तो देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर सेवन। देखिए ग्यारह एक्स माइनस नाइन वाई का वर्ग ज्ञात कीजिए। देखिए सेम उसी टाइप का क्वेश्चन ये भी है, लेकिन वहाँ पर बीच में प्लस था, यहाँ पर माइनस है। बाकी जो है इसमें भी हमको इसका वर्ग ही ज्ञात करना है। तो देखिए इसको कैसे सॉल्व करेंगे। देखिए दिया हुआ है ग्यारह एक्स माइनस नाइन वाई और इसका हमको वर्ग ज्ञात करना है। तो देखिए यहाँ पर a माइनस बी के होल स्क्वायर का फार्मूला बन रहा है। तो यहाँ पर a माइनस बी के होल स्क्वायर का फार्मूला क्या होता है, तो यहाँ पर देखिए हो जाएगा ए स्क्वायर, यानी कि यहाँ पर हो जाएगा ग्यारह का ग्यारह एक्स का होल स्क्वायर और उसके बाद फिर प्लस बी स्क्वायर हो जाएगा यहाँ पर। तो देखिए प्लस बी स्क्वायर का मतलब हो जाएगा नाइन वाई का होल स्क्वायर और फिर माइनस टू ए बी, तो यहाँ पर माइनस टू इंटू ग्यारह एक्स और इंटू नाइन वाई हो जाएगा। अब यहाँ पर इन सभी को हल कर लेंगे। तो यहाँ पर देखिए ग्यारह का स्क्वायर करेंगे तो ग्यारह ग्यारह एक सौ इक्कीस हो जाएगा और फिर x का स्क्वायर करेंगे तो एक्स स्क्वायर हो जाएगा और फिर प्लस यहाँ पर हो जाएगा देखिए नौ का स्क्वायर तो नौ नवा इक्यासी हो जाएगा और फिर y का स्क्वायर करेंगे तो वाई स्क्वायर हो जाएगा। अब यहाँ पर माइनस है तो माइनस लगाएंगे और फिर देखिए इनका गुणा कर लेंगे तो यहाँ पर देखिए ग्यारह दुन्ना बाईस हो जाएगा और फिर बाईस का नौ से गुणा करेंगे तो नौ दूनी अट्ठारह, अट्ठारह का आठ हो जाएगा और फिर नौ दूनी अट्ठारह एक उन्नीस हो जाएगा, यानी कि एक सौ अट्ठानवे और यहाँ पर एक्स है और फिर वाई है, यानी कि एक सौ अट्ठानवे एक्स वाई हो जाएगा। तो इस प्रकार से यही हमारा आंसर हो जाएगा। इसको चाहें तो इस रूप में भी लिख सकते हैं, एक सौ इक्कीस एक्स स्क्वायर और फिर देखिए यहाँ पर जो है x की पावर दो है और फिर यहाँ पर x की पावर एक है, तो इसको हम पहले कर लेंगे एक सौ अट्ठानवे एक्स वाई और फिर इस पद में x नहीं है तो इसको लास्ट में कर लेंगे, तो यहाँ पर हो जाएगा इक्यासी वाई स्क्वायर। तो इस प्रकार से ये क्वेश्चन भी आसानी से सॉल्व हो जाएगा। अब देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। तो देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, देखिए question number eight, minus x plus seven y का होल स्क्वायर को सरल कीजिए। Minus x plus seven y के होल स्क्वायर को सरल कीजिए। तो देखिए इसको कैसे सॉल्व करेंगे, यहाँ पर देखिए दिया हुआ है minus x plus seven y का होल स्क्वायर। तो देखिए सबसे पहले हम क्या करेंगे, इसको जो है सेवन वाई को आगे कर लेंगे और एक्स को पीछे कर लेंगे। तो यहाँ पर देखिए सेवन वाई माइनस एक्स हो जाएगा और फिर इसका होल स्क्वायर कर लेंगे। तो देखिए यहाँ पर आगे पीछे जो है किया जा सकता है, कोई प्रॉब्लम नहीं है, यानी कि चिन्ह के साथ में ही आगे पीछे करेंगे। इसके साथ में माइनस था तो माइनस ही रहेगा और इसके साथ में प्लस है तो प्लस ही रहेगा, और इसको आगे कर लेंगे फिर इसको पीछे कर लेंगे। अब यहाँ पर देखिए ए माइनस बी के होल स्क्वायर का फार्मूला बन रहा है, तो वही फार्मूला हम यहाँ पर लगा देंगे। तो देखिए यहाँ पर हो जाएगा ए स्क्वायर यानी कि सात वाई का होल स्क्वायर हो जाएगा और फिर प्लस बी स्क्वायर यानी कि एक्स स्क्वायर हो जाएगा और फिर हो जाएगा माइनस का टू ए बी यानी कि टू इंटू सेवन एक्स और इंटू देखिए सेवन वाई है यहाँ पर सेवन वाई और फिर इंटू एक्स हो जाएगा। तो इस प्रकार से अब इसको सॉल्व कर लेते हैं। तो यहाँ पर देखिए सात का स्क्वायर करेंगे तो सात सत्ता उनचास हो जाएगा और फिर वाई का स्क्वायर करेंगे तो वाई स्क्वायर हो जाएगा और फिर यहाँ पर देखिए प्लस का एक्स स्क्वायर है और फिर यहाँ पर माइनस का चिन्ह लगाएंगे। अब यहाँ पर देखिए सात का दो से गुणा करेंगे तो सात दूनी चौदह हो जाएगा और फिर एक्स हो जाएगा और वाई हो जाएगा। अब यहाँ पर देखिए जो है वाई की घटती घातों के रूप में लिख लेंगे। देखिए वाई स्क्वायर यहाँ पर आगे आ रहा है तो यहाँ पर हो जाएगा उनचास वाई स्क्वायर। अब देखिए इसमें वाई है तो इसको पहले लिख लेंगे, तो यहाँ पर चौदह एक्स वाई और फिर इसमें y नहीं, इसको सबसे लास्ट में लिख लेंगे तो यहाँ पर x स्क्वायर हो जाएगा। तो इस प्रकार से ये क्वेश्चन भी आसानी से सॉल्व हो जाएगा। अब देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। तो देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है बीज गणित की सहायता से आठ का वर्ग ज्ञात कीजिए। बीज गणित की सहायता से आठ का वर्ग ज्ञात कीजिए। तो देखिए इसको कैसे सॉल्व करेंगे।
देखिए बीज गणित की सहायता से आठ का वर्ग ज्ञात करना है, यानी कि आठ को हम दो पदों में तोड़ लेंगे, यानी कि जैसे आठ को हम तोड़ लेंगे पाँच प्लस तीन में, और फिर जो है क्या करेंगे, जो है इसका हम स्क्वायर कर लेंगे। तो देखिए जब इसका हम स्क्वायर करेंगे यानी कि आठ का स्क्वायर करेंगे तो देखिए इधर भी स्क्वायर हो जाएगा, यानी कि हमको आठ का वर्ग ज्ञात करना है। तो यहाँ पर देखिए आठ को हम इस तरीके से तोड़ लिए, आठ बराबर पाँच प्लस तीन यानी कि पाँच प्लस तीन आठ हो जाएगा। अब इसका स्क्वायर करेंगे तो इधर भी स्क्वायर हो जाएगा, यानी कि पाँच प्लस तीन का होल स्क्वायर हो जाएगा। अब यहाँ पर देखिए ए प्लस बी के होल स्क्वायर का फार्मूला बन रहा है, तो यहाँ पर ए प्लस बी के होल स्क्वायर का फार्मूला लगा देंगे तो यहाँ पर देखिए हो जाएगा A square plus B square और प्लस हो जाएगा टू ए बी। यहाँ पर two into five into three हो जाएगा। अब यहाँ पर इसको सॉल्व कर लेंगे तो यहाँ पर देखिए पचाहम पच्चीस हो जाएगा और फिर तीन त्रिक का नौ हो जाएगा और फिर यहाँ पर देखिए पाँच तीन पंद्रह और पंद्रह दूना तीस हो जाएगा, यानी कि यहाँ पर देखिए पच्चीस प्लस नौ प्लस तीस हो जाएगा। अब इन सभी को जोड़ लेंगे तो यहाँ पर देखिए पच्चीस में नौ को जोड़ेंगे तो यहाँ पर हो जाएगा कितना, यहाँ पर देखिए पच्चीस में नौ को जोड़ेंगे तो यहाँ पर हो जाएगा चौंतीस और चौंतीस में तीस को जोड़ेंगे तो हो जाएगा चौंसठ, यानी कि यहाँ पर हमारा चौंसठ आंसर आ जाएगा। यानी कि ऐसे भी आप इसको हल करके देख सकते हैं। आठ का स्क्वायर करेंगे तो आठ अठाई चौंसठ आएगा। देखिए यहाँ पर चाहें तो हम डायरेक्ट कर सकते हैं, लेकिन ऊपर कहा गया है कि बीज गणित की सहायता से आठ का वर्ग ज्ञात करना है, तो यहाँ पर देखिए इसी फार्मूले के आधार पर इसको हल करना पड़ेगा। ऐसे आप जो है आठ गुणे आठ करके आठ अठाई चौंसठ कर देंगे तो उसमें आपको अंक नहीं मिलेंगे। यानी कि यहाँ पर जब बीज गणित की सहायता से कहा गया है तो आपको ये फार्मूला यूज करना पड़ेगा और इसी फार्मूले से इसका सॉल्यूशन करके दिखाना पड़ेगा। तो यहाँ पर अब देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। तो देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर टेन, एक सौ एक का वर्ग बीजगणित की सहायता से ज्ञात कीजिए। एक सौ एक का वर्ग बीजगणित की सहायता से ज्ञात कीजिए, यानी कि जैसे ये क्वेश्चन किया गया है सेम इसी प्रकार से इसको भी करना है। तो देखिए कैसे इसको हल करेंगे। तो यहाँ पर देखिए एक सौ एक कहा गया है, एक सौ एक का वर्ग करना है। तो यहाँ पर देखिए एक सौ एक को हम क्या करेंगे, सौ प्लस एक में तोड़ देंगे, सौ प्लस एक में तो हमारा एक सौ एक हो जाएगा। अब यहाँ पर देखिए हम क्या करेंगे, इसका वर्ग कर देंगे। तो देखिए इसका जब हम वर्ग करेंगे, क्योंकि यहाँ पर कहा गया है कि वर्ग ज्ञात करना है, तो यहाँ पर इसका वर्ग करेंगे तो इधर भी इसका वर्ग हो जाएगा। तो यहाँ पर देखिए सौ प्लस एक का वर्ग हो जाएगा। अब यहाँ पर देखिए ए प्लस बी के होल स्क्वायर का फार्मूला बन रहा है, तो यहाँ पर सीधे से ए प्लस बी के होल स्क्वायर का फार्मूला लगा देंगे। तो यहाँ पर देखिए हो जाएगा ए स्क्वायर, यानी कि यहाँ पर हो जाएगा सौ का स्क्वायर और प्लस बी स्क्वायर यानी कि वन का स्क्वायर और प्लस टू ए बी यानी कि टू इंटू Hundred into one, two A B हो जाएगा। अब यहाँ पर देखिए वन जो है वन हंड्रेड का स्क्वायर करेंगे तो कितना हो जाएगा, तो यहाँ पर देखिए सौ गुणे सौ करेंगे तो यहाँ पर देखिए हो जाएगा दस हज़ार और फिर यहाँ पर वन का स्क्वायर यानी कि देखिए सौ का सौ से गुणा करेंगे तो यहाँ पर इसमें दो जीरो हैं और एक सौ और आएगा उससे गुणा करना है तो उसमें भी दो जीरो होंगे, तो कुल मिलाकर के यहाँ पर चार जीरो हो जाएंगे। यहाँ पर हमको गुणा करने की ज़रूरत नहीं है कि हम गुणा करके दिखाएं। देखिए इस तरीके की संख्या अगर गुणा करना हो तो सिर्फ जितने जीरो हों उतने जीरो यहाँ पर लगा लीजिए, वो वही उसका गुणा हो जाएगा। यानी कि यहाँ पर सौ में दो जीरो हैं और एक सौ से और गुणा करना है तो उसमें दो जीरो होंगे, तो यहाँ पर कुल मिलाकर के चार जीरो हो जाएंगे एक के आगे। अब यहाँ पर देखिए वन का स्क्वायर वन ही रहेगा, क्योंकि वन का चाहे स्क्वायर करें चाहे क्यूब करें चाहे पावर में फोर करें कुछ भी करें उसका मान वन ही रहेगा। अब यहाँ पर देखिए दो का गुणा हंड्रेड से करेंगे तो यहाँ पर देखिए कितना हो जाएगा, सौ दुन्ना दो सौ हो जाएगा और फिर दो सौ का एक से गुणा करेंगे तब भी दो सौ ही रहेगा, तो यहाँ पर प्लस में दो सौ हो जाएगा। अब यहाँ पर देखिए इन सभी को जोड़ लेंगे तो यहाँ पर देखिए जोड़ेंगे तो दस हज़ार दो सौ एक हमारा आ जाएगा। तो यहाँ पर देखिए दस हज़ार दो सौ एक हमारा आंसर आ जाएगा। तो इस प्रकार से ये क्वेश्चन भी आसानी से सॉल्व हो जाएगा। अब देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। तो देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, देखिए क्वेश्चन नंबर ग्यारह, चौरानबे का होल स्क्वायर का मान बीजगणित की सहायता से ज्ञात कीजिए। यानी कि सेम उसी टाइप का क्वेश्चन ये भी है, लेकिन थोड़ा सा फार्मूला यहाँ पर चेंज हो जाएगा, क्योंकि यहाँ पर देखिए दिया गया है चौरानबे का होल स्क्वायर ज्ञात करना है। तो यहाँ पर देखिए इसको कैसे तोड़ेंगे, चौरानबे का स्क्वायर दिया हुआ है, यानी कि चौरानबे को हम लिख सकते हैं सौ माइनस छः, यानी कि सौ में से अगर हम छः को घटा दें तो हमारा चौरानबे आ जाएगा और इसका हमको स्क्वायर ज्ञात करना है। तो यहाँ पर देखिए ए माइनस बी के होल स्क्वायर का यहाँ पर फार्मूला बन रहा है। तो देखिए ए माइनस बी के होल स्क्वायर का फार्मूला लगा देंगे तो यहाँ पर हो जाएगा ए स्क्वायर यानी कि सौ का स्क्वायर और फिर प्लस बी स्क्वायर हो जाएगा यानी कि छः का स्क्वायर हो जाएगा और फिर माइनस टू ए बी यानी कि two into hundred into six हो जाएगा। अब यहाँ पर देखिए जो है सौ का स्क्वायर करेंगे तो यहाँ पर फिर हो जाएगा कितना दस हज़ार और फिर प्लस यहाँ पर छः का स्क्वायर करेंगे तो छः छाक छत्तीस हो जाएगा और फिर माइनस टू ए बी है तो यहाँ पर देखिए छः दूना बारह हो जाएगा और बारह एक कम बारह यानी कि यहाँ पर बारह हो जाएगा और दो जीरो आगे लग जाएंगे तो बारह सौ हो जाएगा। अब यहाँ पर इन सभी को जोड़ लेंगे तो देखिए यहाँ पर हो जाएगा जो है कितना, देखिए इकाई के स्थान पर देखिए छत्तीस रहेगा यानी कि छः रहेगा और जो है दहाई के स्थान पर तीन रहेगा और फिर यहाँ पर देखिए सैकड़े के स्थान पर दो रहेगा और फिर देखिए हज़ार के स्थान पर एक रहेगा और दस हज़ार के स्थान पर भी एक रहेगा, यानी कि यहाँ पर हमारा आ जाएगा ग्यारह हज़ार दो सौ छत्तीस, ग्यारह हज़ार दो सौ छत्तीस ही। देखिए यहाँ पर थोड़ा सा मिस्टेक हो रही है, यहाँ पर देखिए माइनस है, यहाँ पर ये दोनों संख्या प्लस की हैं तो यहाँ पर जो है प्लस वाली संख्याएं जुड़ जाएंगी और उसमें से माइनस वाली संख्या घट जाएगी। सारी यहाँ पर थोड़ा सा मिस्टेक हो गई। यहाँ पर देखिए ये माइनस की संख्या इसलिए जुड़ेगी नहीं, यहाँ पर सबसे पहले हम इसमें प्लस वाली संख्या जोड़ लेंगे तो यहाँ पर देखिए हो जाएगा दस हज़ार और फिर जो है छत्तीस, इस तरीके से दस हज़ार छत्तीस हो जाएगा और माइनस हो जाएगा बारह सौ। अब जो है यहाँ पर बारह सौ इसमें से घटा लेंगे तो यहाँ पर देखिए जो है बारह सौ इसमें से घटाएंगे तो यहाँ पर देखिए पहले यहाँ पर छः आ जाएगा और फिर तीन आ जाएगा और फिर यहाँ पर देखिए दस, दस में से दो जाएगा तो आठ बचेगा और फिर यहाँ पर बचा नौ, नौ में से एक जाएगा तो यहाँ पर बचेगा आठ, यानी कि आठ हज़ार आठ सौ छत्तीस हमारा आंसर आ जाएगा। तो इस प्रकार से ये क्वेश्चन भी आसानी से सॉल्व हो जाएगा। यहाँ पर थोड़ा सा मिस्टेक हो गई थी तो इसको आप लोग अच्छे समझ लेना। देखिए यहाँ पर प्लस की संख्याएं थी तो प्लस वाली संख्या जो है आपस में जुड़ जाएंगी और उसमें से फिर माइनस वाली संख्या घट जाएगी। तो यहाँ पर देखिए ये जो है संख्या प्लस हो गई है, यानी कि छत्तीस और दस हज़ार, और उसमें से फिर बारह सौ घट जाएगा तो यहाँ पर आठ हज़ार आठ सौ छत्तीस हमारा आंसर हो जाएगा। अब देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। तो देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व, व्यंजक फोर एक्स प्लस ए तथा फोर एक्स माइनस ए का गुणनफल ज्ञात कीजिए। यहाँ पर देखिए दिया हुआ है फोर एक्स और प्लस ए है और फिर फोर एक्स माइनस ए है, इनका हमको क्या करना है, गुणनफल ज्ञात करना है। तो देखिए इस तरीके से गुणे के रूप में पहले लिख लेंगे। अब यहाँ पर देखिए a plus b a minus b यानी कि a square minus b square का फार्मूला बन रहा है। तो यहाँ पर लिख लेंगे ए स्क्वायर यानी कि फोर एक्स का होल स्क्वायर और फिर माइनस बी स्क्वायर का मतलब ए का स्क्वायर हो जाएगा। अब यहाँ पर देखिए जो है फोर का स्क्वायर हो जाएगा चार चौक सोलह और फिर यहाँ पर हो जाएगा एक्स स्क्वायर यानी कि सोलह एक्स स्क्वायर हो जाएगा और माइनस ए स्क्वायर हो जाएगा। तो इस प्रकार से यही हमारा आंसर आ जाएगा। तो इस प्रकार से ये क्वेश्चन भी सॉल्व हो जाएगा। अब देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन।
तो देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर तेरह, पचपन और पैंतालीस का गुणनफल बीजगणितीय विधि से ज्ञात कीजिए। पचपन और पैंतालीस का गुणनफल बीजगणितीय विधि से ज्ञात कीजिए। तो देखिए इसको कैसे सॉल्व करेंगे। यहाँ पर देखिए पचपन और पैंतालीस दिया हुआ है, तो यहाँ पर सबसे पहले हम इसको गुणे के रूप में लिख लेंगे क्योंकि यहाँ पर गुणनफल ज्ञात करने के लिए कहा गया है। तो देखिए पचपन गुणे पैंतालीस हो जाएगा। अब इसको कहा गया है बीजगणितीय विधि से जो है हल करना है। तो यहाँ पर देखिए बीजगणितीय विधि से कैसे इसको हल करेंगे। तो यहाँ पर देखिए पचपन को हम लिख सकते हैं जो है पचपन को लिख सकते हैं पचास प्लस पाँच, और इसी तरीके से अगर हम पैंतालीस को लिखें तो पचास माइनस पाँच लिख सकते हैं। यानी कि यहाँ पर देखिए पचास प्लस पाँच यानी कि पचपन हो जाएगा, और यहाँ पर पचास माइनस पाँच यानी कि पैंतालीस हो जाएगा, और पचपन और पैंतालीस का ही गुणनफल हमको ज्ञात करना है। तो यहाँ पर देखिए a plus b a minus b हमारा फार्मूला बन रहा है। अब यहाँ पर a plus b a minus b formula होता है A square minus B square का। तो यहाँ पर a square minus b square का फार्मूला लगा लेंगे। तो यहाँ पर हो जाएगा ए स्क्वायर का मतलब पचास का स्क्वायर और माइनस बी स्क्वायर का मतलब पाँच का स्क्वायर हो जाएगा। अब देखिए पचास का स्क्वायर क्या हो जाएगा, पचास पच्चीस होता है, और फिर देखिए आगे दो जीरो बढ़ जाएंगे, यानी कि पचास गुणे पचास करेंगे तो पाँच का पाँच से गुणा होगा तो पचास पच्चीस हो जाएगा, और फिर देखिए दो जीरो आगे बढ़ जाएंगे, और फिर यहाँ पर माइनस पचास पच्चीस हो जाएगा, पाँच का स्क्वायर करेंगे। तो यहाँ पर देखिए अब पच्चीस सौ में से पच्चीस को घटा लेंगे तो देखिए यहाँ पर है पच्चीस सौ और पच्चीस हमको घटाना है तो यहाँ पर चौबीस सौ पचहत्तर हमारा आ जाएगा। तो यहाँ पर चौबीस सौ पचहत्तर ही आंसर हो जाएगा। तो इस प्रकार से ये क्वेश्चन भी सॉल्व हो जाएगा। अब देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। तो देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, यदि x plus one upon x बराबर पाँच हो तो x square plus one upon x square का मान ज्ञात कीजिए। यानी कि यहाँ पर x plus one upon x बराबर पाँच दिया हुआ है और x square plus one upon x square का मान हमको ज्ञात करना है। तो हम क्या करेंगे, देखिए सबसे पहले जो है यहाँ पर जो है इसको उतार लेंगे, x plus one upon x बराबर पाँच। अब यहाँ पर देखिए दोनों पक्षों का वर्ग कर देंगे क्योंकि यहाँ पर देखिए वर्ग ही हमको निकालना है। तो यहाँ पर हम क्या करेंगे, सबसे पहले दोनों पक्षों का वर्ग कर देंगे। दोनों पक्षों का वर्ग करने पर तो देखिए दोनों पक्षों का वर्ग करेंगे तो यहाँ पर देखिए हो जाएगा X plus one upon x का होल स्क्वायर और इधर हो जाएगा पाँच का स्क्वायर। तो देखिए यहाँ पर हो जाएगा ए स्क्वायर यानी कि एक्स का स्क्वायर और प्लस बी स्क्वायर यानी कि वन अपान एक्स का स्क्वायर हो जाएगा और फिर हो जाएगा प्लस का टू ए बी यानी कि two into x into one upon x हो जाएगा और बराबर यहाँ पर पाँच का स्क्वायर हो जाएगा यानी कि पचाहम पच्चीस। अब यहाँ पर देखिए एक्स से एक्स कैंसिल हो जाएगा यानी कि यहाँ पर हो जाएगा एक्स स्क्वायर और फिर plus one upon x square और प्लस का टू यानी कि टू का वन से गुणा होगा तो टू ही रहेगा, बराबर हो जाएगा पच्चीस। और फिर देखिए यहाँ पर क्या करेंगे, x square plus one upon x square का हमको मान निकालना है तो इसको इधर ही रखेंगे और फिर इसको इधर पक्षांतर कर देंगे। तो यहाँ पर देखिए पच्चीस और देखिए ये प्लस का दो है उधर जाएगा तो माइनस का दो हो जाएगा, तो यहाँ पर पच्चीस में से दो घट जाएगा, तो यहाँ पर हो जाएगा x square plus one upon x square बराबर पच्चीस में से दो जाएगा तो यहाँ पर बचेगा तेईस। तो इस प्रकार से x square plus one upon x square का मान आ जाएगा तेईस, तो यही हमारा आंसर हो जाएगा। तो इस प्रकार से ये क्वेश्चन भी आसानी से सॉल्व हो जाएगा। अब देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। तो देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है x square plus one upon x square बराबर सैंतालीस हो तो x plus one upon x का मान ज्ञात कीजिए। यानी कि देखिए ऊपर जो क्वेश्चन सॉल्व किए हैं वहाँ पर इसका मान दिया हुआ था और हमको ये ज्ञात करना था। अब यहाँ पर इसका मान दिया हुआ है, हमको ये ज्ञात करना है। तो देखिए यहाँ पर हम क्या करेंगे, यहाँ पर जो है सबसे पहले इसको उतार लेंगे। यहाँ पर देखिए x square plus one upon x square बराबर सैंतालीस दिया हुआ है। अब जो है क्या करेंगे, यहाँ पर देखिए लिखेंगे दोनों पक्षों में दो जोड़ने पर, क्योंकि यहाँ पर देखिए वर्ग बनाने के लिए हमको दो जोड़ना पड़ेगा। तो यहाँ पर लिख देंगे दोनों पक्षों में, दोनों पक्षों में दो जोड़ने पर। तो यहाँ पर देखिए दोनों पक्षों में दो जोड़ देंगे तो यहाँ पर हो जाएगा x square plus one upon x square और प्लस हो जाएगा यहाँ पर दो और इधर भी हो जाएगा सैंतालीस प्लस दो। तो यहाँ पर देखिए जब प्लस दो कर देंगे तो यहाँ पर ये x plus one upon x का फार्मूला बनेगा, यानी कि वन, यहाँ पर देखिए x plus one upon x का होल स्क्वायर का फार्मूला बनेगा, क्योंकि यहाँ पर जब इसका फार्मूला खोलेंगे तो देखिए ए स्क्वायर यानी कि एक्स स्क्वायर हो जाएगा प्लस बी स्क्वायर यानी कि वन अपान एक्स स्क्वायर हो जाएगा और प्लस टू ए बी होता है। तो देखिए टू ए बी करेंगे two into x into one upon x, तो एक्स एक्स कट जाएगा तो यहाँ पर दो ही बचेगा, यानी कि इतने की जगह पर हम x plus one upon x का होल स्क्वायर लिख सकते हैं। और फिर देखिए बराबर में यहाँ पर सैंतालीस में दो जुड़ जाएगा तो यहाँ पर हो जाएगा उनचास। अब देखिए हम क्या करेंगे, अब यहाँ पर दोनों पक्षों का वर्गमूल ले लेंगे। तो यहाँ पर लिख लेंगे दोनों पक्षों का वर्गमूल लेने पर, दोनों पक्षों का वर्गमूल लेने पर, तो देखिए दोनों पक्षों को वर्गमूल लेंगे तो यहाँ पर हो जाएगा x plus one upon x बराबर यहाँ पर हो जाएगा, देखिए जो है इसका वर्गमूल लेंगे तो सात सत्ता उनचास यानी कि जो है उनचास का वर्गमूल सात होता है। तो यहाँ पर x plus one upon x की वैल्यू हमारी सात आ जाएगी। तो इस प्रकार से यही हमारा आंसर हो जाएगा। अब देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। तो देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर सोलह, यदि x plus Y बराबर टेन दिया हो और x y बराबर दिया हो चौबीस तो x square plus y square का मान ज्ञात कीजिए। तो देखिए इस क्वेश्चन को कैसे सॉल्व करेंगे। तो देखिए यहाँ पर दिया हुआ है x plus Y बराबर टेन, तो इसको सबसे पहले हम इस तरीके से लिख लेंगे। उसके बाद यहाँ पर दोनों पक्षों का वर्ग कर देंगे, दोनों पक्षों का वर्ग करने पर देखिए दोनों पक्षों का वर्ग कर देंगे तो यहाँ पर देखिए हो जाएगा x plus Y का होल स्क्वायर और प्लस यहाँ पर हो जाएगा टेन का स्क्वायर। अब यहाँ पर देखिए a plus B का होल स्क्वायर करेंगे तो हो जाएगा ए स्क्वायर प्लस देखिए वाई स्क्वायर और प्लस टू एक्स वाई हो जाएगा और बराबर यहाँ पर टेन का स्क्वायर करेंगे तो यहाँ पर देखिए दस का दस से गुणा करेंगे तो दस दहमा सौ हो जाएगा और फिर यहाँ पर देखिए सौ ही रहेगा, यहाँ पर सौ हो जाएगा। और उसके बाद फिर देखिए यहाँ पर एक्स वाई की वैल्यू दी हुई है चौबीस, तो यहाँ पर एक्स वाई की जगह पर चौबीस रख देंगे तो यहाँ पर हो जाएगा x square plus y square और प्लस टू इंटू चौबीस हो जाएगा यहाँ पर और बराबर हो जाएगा सौ। तो यहाँ पर इसका गुणा करेंगे तो चौबीस दुन्ना अड़तालीस हो जाएगा। तो यहाँ पर x square plus y square बराबर यहाँ पर हो जाएगा देखिए सौ और चौबीस दुन्ना अड़तालीस होगा और ये प्लस का रहेगा उधर जाएगा तो माइनस को हो जाएगा, तो यहाँ पर माइनस का चौबीस कर सकते हैं। देखिए चौबीस दुन्ना अड़तालीस हो जाएगा तो यहाँ पर जो है अड़तालीस कर लेंगे माइनस का अड़तालीस और फिर जो है यहाँ पर देखिए x square plus y square बराबर यहाँ पर सौ में से जो है अड़तालीस को घटा लेंगे तो देखिए सौ में से अड़तालीस को घटाएंगे तो यहाँ पर हमारा आ जाएगा बावन, यानी कि हमको x square plus y square की वैल्यू ज्ञात करनी थी। तो x square plus y square की वैल्यू कितनी आ जाएगी, जो है बावन आ जाएगी। तो इस प्रकार से ये क्वेश्चन भी आसानी से हल हो जाएगा। अब देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। तो देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, यदि four x square plus y square बराबर एट हो और एक्स वाई बराबर टू हो तो टू एक्स माइनस वाई का मान ज्ञात कीजिए। तो देखिए इसको कैसे हल करेंगे।
तो देखिए सेम जो ऊपर वाला क्वेश्चन था उसी टाइप का ये भी क्वेश्चन है, सिर्फ अंतर इतना है कि यहाँ पर देखिए जो है इसका मान दिया हुआ है, हमको इसका मान ज्ञात करना है, और जो ऊपर वाला क्वेश्चन था उसमें क्या था, इसका मान दिया हुआ था और हमको ये ज्ञात करना था। तो सेम उसी प्रकार से ये भी क्वेश्चन लग जाएगा। तो देखिए जो है यहाँ पर हम सबसे पहले क्या करेंगे, इसको लिख लेंगे टू एक्स माइनस वाई। अब इसका क्या करेंगे, वर्ग कर देंगे। तो देखिए इसका वर्ग क्या होगा, तो यहाँ पर देखिए ए स्क्वायर यानी कि टू एक्स का होल स्क्वायर हो जाएगा और फिर प्लस बी स्क्वायर यानी कि वाई का स्क्वायर हो जाएगा और फिर माइनस टू ए बी यानी कि two into two x into y हो जाएगा। अब यहाँ पर देखिए टू एक्स का होल स्क्वायर करेंगे तो यहाँ पर दो दुन्ना चार एक्स स्क्वायर हो जाएगा और फिर यहाँ पर देखिए वाई का स्क्वायर हो जाएगा और फिर यहाँ पर इनका गुणा करेंगे तो यहाँ पर दो दुन्ना चार यानी कि माइनस का चार एक्स वाई हो जाएगा। अब जो है क्या करेंगे, अब जो है इसको इधर इस तरीके से लिखते रहेंगे टू एक्स माइनस वाई का होल स्क्वायर, क्योंकि हमको टू एक्स माइनस वाई निकालना है तो इसको बराबर में इधर लिखते रहेंगे और फिर यहाँ पर टू एक्स माइनस वाई का होल स्क्वायर हो जाएगा। और इधर देखिए four x square plus y square की जगह पर आठ लिख देंगे, क्योंकि यहाँ पर four x square plus y square की जगह पर जो है आठ दिया हुआ है तो यहाँ पर इसकी जगह पर आठ लिख देंगे और माइनस यहाँ पर दिया हुआ है four into x y, x y की वैल्यू भी यहाँ से रख देंगे। तो यहाँ पर देखिए एक्स वाई की जगह पर दिया हुआ है टू, तो यहाँ पर टू रख देंगे। अब जो है टू एक्स माइनस वाई का होल स्क्वायर बराबर कितना हो जाएगा, तो यहाँ पर देखिए आठ माइनस चार दूना आठ हो जाएगा और फिर यहाँ पर देखिए टू एक्स माइनस वाई का होल स्क्वायर हो जाएगा। अब आठ में से आठ को घटाएंगे तो यहाँ पर हो जाएगा जीरो। अब देखिए दोनों पक्षों का वर्गमूल ले लेंगे, दोनों दोनों पक्षों का दोनों पक्षों का वर्गमूल लेने पर वर्गमूल लेने पर तो देखिए यहाँ पर दोनों पक्षों का वर्गमूल ले लेंगे तो यहाँ पर टू एक्स माइनस वाई बराबर जीरो हमारा आ जाएगा, यानी कि इधर वर्गमूल लेंगे तो यहाँ पर स्क्वायर हट जाएगा और इधर जो है, और देखिए इधर जब वर्गमूल लेंगे तो जीरो का वर्गमूल क्या हो जाएगा, जीरो ही हो जाएगा। तो यहाँ पर टू एक्स माइनस वाई बराबर जीरो हमारा आ जाएगा। तो इस प्रकार से ये क्वेश्चन भी सॉल्व हो जाएगा। अब देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। तो देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, देखिए क्वेश्चन नंबर अट्ठारह, फाइव एक्स प्लस पंद्रह एक्स वाई का सार्व गुणनखंड ज्ञात कीजिए। फाइव एक्स प्लस पंद्रह एक्स वाई का सार्व गुणनखंड ज्ञात कीजिए। तो यहाँ पर देखिए फाइव एक्स के गुणनखंड करेंगे तो हमारा फाइव इंटू एक्स आ जाएगा। और यहाँ पर देखिए पंद्रह एक्स वाई के गुणनखंड करेंगे तो यहाँ पर तीनों पच्चीस पंद्रह होता है और गुणे एक्स इंटू वाई यहाँ पर आ जाएगा। और फिर देखिए इन दोनों में उभयनिष्ठ गुणनखंड क्या है उसको लिख लेंगे। उभयनिष्ठ उभयनिष्ठ गुणनखंड इन दोनों में देखिए कौन सा है, तो देखिए गुण उभयनिष्ठ गुणनखंड यहाँ पर देखिए पाँच है और यहाँ पर भी पाँच है और फिर यहाँ पर देखिए x है और यहाँ पर भी x है, यानी कि यहाँ पर उभयनिष्ठ गुणनखंड पाँच एक्स हो जाएगा। तो यहाँ पर नीचे लिख लेंगे अतः अतः फाइव एक्स व्यंजक का व्यंजक का सार्व गुणनखंड होगा या सार्व गुणनखंड है। यानी कि जो व्यंजक दिए हों उन व्यंजकों में जो उभयनिष्ठ गुणनखंड होगा वही सार्वगुणनखंड कहलाता है। तो यहाँ पर देखिए दोनों में उभयनिष्ठ गुणनखंड फाइव एक्स था तो यही इसका क्या हो जाएगा, सार्वगुणनखंड हो जाएगा। तो इस प्रकार से ये क्वेश्चन भी सॉल्व हो जाएगा। अब देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। तो देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन भी इसी टाइप का है। यहाँ पर देखिए दिया हुआ है व्यंजक ए और फिर ब्रैकेट में x plus y plus b x plus y plus c x plus y का सार्व गुणनखंड ज्ञात कीजिए। तो देखिए इसको कैसे सॉल्व करेंगे, तो देखिए सेम उसी टाइप का क्वेश्चन ये भी है। दिया हुआ है a x plus y plus दिया हुआ है देखिए बी एक्स प्लस वाई और फिर दिया हुआ है सी और एक्स प्लस वाई और इसमें कहा गया है कि सार्व गुणनखंड कौन सा है। तो देखिए यहाँ पर हम लिख लेंगे चूंकि प्रत्येक प्रत्येक पद का x plus Y एक गुणनखंड है, क्योंकि यहाँ पर देखिए प्रत्येक पद का x plus Y एक गुणनखंड है। देख सकते हैं आप लोग प्रत्येक पद का x plus Y एक गुणनखंड है, गुणनखंड है, इसलिए व्यंजक का व्यंजक का सार्व गुणनखंड क्या हो जाएगा, x plus Y ही हो जाएगा। सार्व गुणनखंड, इसलिए व्यंजक का सार्व गुणनखंड बराबर क्या हो जाएगा, x plus Y. तो इस प्रकार से ये क्वेश्चन भी हल हो जाएगा। तो इस प्रकार से आज के सारे क्वेश्चन समाप्त होते हैं। मैं उम्मीद करता हूं कि आज के सारे क्वेश्चन आप लोगों को बहुत ही अच्छे से समझ में आ गए होंगे। दोस्तों, यदि हमारा वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक करें और ये चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को भी प्रेस कर लें, जिससे हमारे आगे आने वाले वीडियो का नोटिफिकेशन आपके मोबाइल पर सबसे पहले पहुंचे। फिर मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ में। तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।